नमस्कार। कोई आपका apman kare to kya kare? जीवन में एक बात हमेशा ध्यान रखना, आप किसी की प्रशंसा करो या ना करो आप, कोई बात नहीं, लेकिन अगर किसी का apman कर रहे हो ना तो सौ बार सोच कर कर लेना। आप किसी की हजार बार प्रशंसा करोगे ना तो वो भूल जाएगा, लेकिन अगर आपने उसका अगर एक बार भी apman कर दिया ना तो वो जिंदगी भर याद रखेगा और वो आपसे apman ka badla लेने की सोचता रहेगा। इसलिए किसी विद्वान ने कहा है कि तारीफ करो या ना करो कोई बात नहीं, लेकिन apman किसी का सोच समझ के करना। अब अगर आपका कोई apman करे तो आप क्या करें, उसका जवाब कैसे दें? हर इंसान के जीवन में कहीं ना कहीं उसका apman होता है। अब रही बात कि apman का जवाब कैसे दें, सबसे पहले तो यह देखें कि किसी ने अगर आपका apman किया है ना तो क्या उसकी गलतफहमी की वजह से तो नहीं किया है, अनजाने में तो नहीं हुआ है। अगर अनजाने में से apman हुआ है तो उस आदमी को आप माफ कर दें, लेकिन अगर कोई जानबूझकर आपका apman कर रहा है ना तो एक बार उसको माफ कर दें, दोबारा उसको समझाएं। लेकिन अगर कोई व्यक्ति बार बार आपका apman करे ना तो उसको जवाब देना बहुत जरूरी है। उसको जवाब दीजिए। अगर आप उसको जवाब नहीं दोगे ना तो बार बार और हर वक्त हर समय आपका apman करता रहेगा। अब आप कहोगे सर उसको apman का जवाब कैसे दें? apman का जवाब देने का भी तरीका है। सबसे पहले तो देखिए कि आपका apman किस वजह से हुआ है। आपका apman क्या गरीबी के वजह से हुआ है? आपका apman क्या आप स्टूडेंट हो क्लास में कम नंबर आने की वजह से हुआ है? आपका apman आपके ऑफिस में आपके बॉस के द्वारा हुआ है? उस वजह को ढूंढे कि आखिर आपका apman किस वजह से हुआ है, और जिस वजह से आपका apman हुआ है ना उस वजह को दूर करिए। जिंदगी में आपका दोबारा कभी apman नहीं होगा। आप क्या करोगे? किसी ने आपका apman किया, चलो मान लो आपका गरीबी की वजह से apman किया, किसी बड़े आदमी ने आपका apman कर दिया, क्या आप उससे लड़ाई करने चले जाओगे? आपके क्लास में कम नंबर आने की वजह से आपका apman किया टीचर ने, तो क्या आप टीचर से लड़ाई करने लग जाओगे?
बॉस ने आपका अपमान किया है कि आपने टारगेट अचीव नहीं किया, तो क्या आप बॉस से लड़ाई करने लग जाओगे? apman ka badla कभी लड़ाई से नहीं दिया जा सकता है, और apman ka badla वापस अपमान करके नहीं दिया जा सकता है। क्या आप अपने बॉस से लड़ाई करोगे? आप अपने बॉस का वापस अपमान करोगे? क्या क्लास में कम नंबर आए तो आज टीचर ने आपका अपमान किया तो क्या आप टीचर का वापस अपमान करोगे? नहीं। क्या आपके परिवार में, आपके समाज में आपकी गरीबी की वजह से बड़े लोगों ने आपका अपमान किया है तो क्या आप बड़े लोगों का वापस अपमान करोगे? नहीं। apman ka badla कभी अपमान से नहीं दिया जा सकता है, कभी लड़ाई झगड़े से नहीं दिया जा सकता है। apman ka badla जिस चीज से अपमान हुआ है ना, उस चीज को आप दूर करो अपने कर्मों से। जीवन में कुछ ऐसा करके दिखाओ कि सामने वाला पछताए कि यार मैंने उसका अपमान क्यों किया। मान लो बॉस ने आपका अपमान किया टारगेट अचीव नहीं होने से, तो कुछ ऐसा करके दिखाओ, कुछ ऐसा टारगेट अचीव करके दिखाओ कि वही बॉस वो पछताए कि मैंने अपने कलीग का अपमान क्यों किया। अगर आपका अपमान समाज में रिश्तेदारों के द्वारा, अगर गरीबी के कारण आपका अपमान हुआ है तो वो गरीबी दूर करके दिखाओ और टॉप लेवल पहुंच के दिखाओ। वही समाज के लोग, वही समाज के लोग, वही रिश्तेदार आपसे वापस दोस्ती करना चाहेंगे और वापस पछताएंगे कि यार मैंने किस आदमी का अपमान कर दिया है। अगर क्लास में कम नंबर आने के कारण आपका अपमान हुआ तो नेक्स्ट टाइम वापस टॉप करके दिखाओ। वही टीचर, वही टीचर सोचेगा कि यार मैंने किस स्टूडेंट का अपमान किया था, तो कुछ ऐसा करके दिखाओ कि सामने वाला रिग्रेट करे, पश्चाताप करे कि मैंने किसका अपमान किया है। apman ka badla अपमान से न ले, apman ka badla अपने कर्मों से ले। कुछ अच्छा करके दिखाए और कुछ जीवन में टॉप करके पहुंचे कि सामने वाला भी सोचे कि यार मैंने गलती की उसका अपमान करके। तो यह बात जीवन में हमेशा ध्यान रखें कि apman ka badla हमेशा अपनी मेहनत और अपने कर्म के अच्छे फल से लें। apman ka badla वापस अपमान लेके न लें, इसमें आपका ही समय वेस्ट होगा और आप जीवन में कुछ नहीं कर पाएंगे।